Hello everyone, welcome back to my channel. तो मैं आज सोच रही हूँ लंच में क्या बनाऊँ, क्योंकि बच्चे भी अलग अलग वैरायटी ले जाते हैं तो उन्हें अच्छा लगता है लंच में, और एक ही चीज़ हम उन्हें देते हैं तो वो भी बोर हो जाते हैं। तो मैंने सोचा चलो आज sandwich बनाया जाए, तो इस बहाने जो बच्चे हैं काफ़ी सारी सब्जियां भी खा लेते हैं, नहीं तो वैसे तो आना खानी करते हैं। आप चाहें तो इसमें पनीर भी डाल सकते हैं ऊपर से, और कलरफुल जो ये शिमला मिर्च आती है अलग अलग कलर की, जो भी आपका मन करे वो आप डाल सकते हैं। तो मेरे पास जो चीज़ इस बार थी मैंने वही चीज़ मतलब यूज़ करी। और फिर मैंने इसमें डाल दिए कॉर्न। एक पैन में मैंने ले लिया बटर, आप चाहे तो घी भी यूज़ करते हैं, वो आपकी चॉइस है, बटर या घी जो भी आपको चाहिए। फिर मैंने जो सारी इसमें जो भी ये चीज़ें प्याज, शिमला मिर्च और खीरा मैंने काटा था वो मैंने डाल दिया है। और बस इसको थोड़ा सा हम सौटे, मतलब इसे क्रंची टेस्ट रखेंगे, हम इसे बिल्कुल गलाएंगे नहीं क्योंकि क्रंची ही अच्छा लगता है ये। फिर हम डाल देंगे कॉर्न। बस जो खीरा है वो थोड़ा सा इसमें कि पानी छोड़ता है, और इसको ढकेंगे नहीं, हम खुली आंच में इसको पकाएंगे। बस ये है कि जो खीरा है वो थोड़ा सा इसमें जो उसका पानी है वो सूख जाए। और जो कॉर्न है वो भी बहुत ही जल्दी पक जाते हैं, मतलब उनको थोड़ा देर आप डालकर ही थोड़ा सा फ्राई कीजिए, उसी में ही वो पक जाते हैं। बाकी स्वाद अनुसार नमक मिर्च वगैरह आप डाल दीजिए। ऊपर से थोड़ा सा मैंने चाट मसाला डाल दिया है और उसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ी देर में ही हमें इसमें डाल देनी है मेयोनीज़। मेयोनीज़ थोड़ी ही डालेंगे, अगर आपको ज़्यादा क्रीमी अच्छा लगता है तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। फिर हम इसमें ऊपर से डाल देंगे टमाटो केचप, और इसमें बहुत ही चटपटा टेस्ट आता है इससे। लास्ट में मैं इसमें डाल दूँगी ऑरिगेनो, और फिर सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस मटेरियल को हम गरम-गरम ही sandwich में नहीं डालेंगे, क्योंकि अगर गरम-गरम डालेंगे तो वो सॉफ्ट हो जाएगा, उससे जो हमारा sandwich है वो बिल्कुल टूट जाएगा। इसीलिए हमें ये ठंडा करने के बाद ही डालना है। जैसे अगर आपको कहीं जाना है तो आप रात को भी ये मटेरियल बनाकर फ्रिज में रख सकते हो और सुबह इसे मतलब ब्रेड पे सेक के आप डायरेक्ट यूज़ कर सकते हो। और इस मटेरियल को जो हम हैं खाली ब्रेड के ऊपर ही नहीं, इसमें मैं कई बार क्या होता है ये बना के रखती हूँ और बच्चों को रोटी के रोल के साथ भी देती हूँ, वो हेल्दी भी होता है। ब्रेड तो कभी कभार ही देती हूँ, ज़्यादातर मैं ये जो मिक्सचर है मैं ये रोटी के साथ या पराठे के साथ ही उनको रोल बना कर देती हूँ कि बहुत ही टेस्टी लगता है। अब हम ब्रेड सेक लेंगे घी या बटर से, जिससे आपका मन करे ब्रेड सेक लीजिए। और दोनों साइड से हम इसको ब्रेड को अच्छे से सेक लेंगे। देखिए मेरी सारी जो ब्रेड है वो सिक गई है। अब हम बारी बारी से सब पर ये जो हमने स्प्रेड रेडी किया है, तो मिक्सचर जो हमने रेडी किया है इसको हम लगा देंगे। आप चाहे तो ऊपर से केचप भी डाल सकते हैं, लेकिन इसके अंदर केचप ऑलरेडी है, लेकिन कुछ बच्चे जो हैं ज़्यादा ही केचप खाते हैं तो आप साइड साथ में रख के दे सकते हैं। बाकी इसमें सारी चीज़ें पहले से डली हुई है, आप ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं। बाकी बच्चों को तो भैया केचप के बगैर मज़े ही नहीं आते, तो इन्हें हमें केचप देनी पड़ती है, तो इनके लिए मैंने केचप रख दी है लंच बॉक्स में। तो हमारा जो आज का लंच बॉक्स है वो तैयार हो गया। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करे बगैर बिल्कुल ना जाइएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.